नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं। सेवेंटी फोर्थ वीडियो है ये Indian Polity laxmikanth की। पिछली वीडियो में हम लोग कंपेयर कर रहे थे नेशनल इमरजेंसी को President's Rule के साथ। यहाँ पे उस कंपैरिजन को कंटिन्यू करेंगे। फिर हम देखेंगे कि जब President's Rule लगाया जाता है आर्टिकल 356 के अंदर, तो वहां पे जुडिशियल रिव्यू का कितना स्कोप है और हिस्ट्री में, मतलब अब तक जो हमारा इंडिपेंडेंट इंडिया है उसमें प्रॉपर केसेस कौन से रहेंगे आर्टिकल 356 के। देखिए 125 से ज्यादा बार President's Rule इंडिया में लगाया जा चुका है और ज्यादातर बार ये इम्प्रॉपर यूज की वजह से लगाया गया है। तो जो अलग-अलग कन्वेंशंस हैं, जो अलग-अलग कोर्ट जजमेंट्स हैं, उनके हिसाब से, सरकारिया कमीशन की रिपोर्ट के हिसाब से, इन सब के हिसाब से कुछ ऐसे कंडीशंस को डिसाइड किया गया है। तो कुछ कंडीशंस में अगर 356 लगाएंगे तो वो प्रॉपर कंडीशंस होंगी, कुछ कंडीशंस में अगर 356 लगाएंगे तो वो इम्प्रॉपर होंगी, यानी कि वहां पे 356 का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। तो इन सारी चीजों को एक डिटेल्ड एनालिसिस के साथ हम लोग यहाँ पे देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, I hope आपने ये किताब खरीद ली होगी। वीडियो पे लाइक का बटन, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। मेरे साथ जुड़ने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं। साथ साथ मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल मेंबर भी बन सकते हैं, मेंबर ज्वाइन बटन दबा के। चलिए अब सबसे पहले तो डिफरेंसेस को कंटिन्यू करते हैं। जैसे कल मैंने कॉलम ड्रॉ किया था, एक कॉलम में और ड्रॉ कर देता हूं। इधर आपका नेशनल इमरजेंसी और इधर आपका President's Rule. कल कॉलम ड्रॉ किया था, मतलब पिछली वीडियो में जो मैंने ड्रॉ किया था, मेरी पिछली वीडियो देखी जाके। दो डिफरेंसेस मैंने आपको पहले बता दिए थे, कुछ डिफरेंसेस मैं यहाँ पे और बताऊंगा, लगभग छह डिफरेंसेस और बताऊंगा। देखिए दोस्तों, जब नेशनल इमरजेंसी लगती है तो स्टेट लिस्ट के जो भी सब्जेक्ट हैं उसके ऊपर नियम कानून बनाने की ताकत किसके पास आती है? पार्लियामेंट के पास। तो नेशनल इमरजेंसी के दौरान स्टेट लिस्ट के ऊपर सब्जेक्ट कौन बनाएगा? केवल पार्लियामेंट, ठीक है। और यहां पे अपने आप से पार्लियामेंट किसी और बॉडी को यह ताकत नहीं देगी। <clears throat> अभी देखिए दोस्तों, मैं आपको एक और बात बताता हूं। नेशनल इमरजेंसी की जो प्रोविजंस है ना, वो बहुत ज्यादा इवॉल्व नहीं हुए, क्योंकि 1977 के बाद से अब तक इंडिया में नेशनल इमरजेंसी लगी नहीं है। पर President's Rule को बेहिचक लगाया है, ठीक है ना, सेंट्रल गवर्नमेंट ने। तो President's Rule के जो नियम कानून है, इसके ऊपर काफी बातचीत हो चुकी है आपकी जुडिशरी में, ठीक है ना। बहुत सारे कोर्ट जजमेंट आ चुके हैं, सरकारिया कमीशन में भी इसकी बात की गई है, और भी बहुत से कमीशन बने, वहां पे President's Rule की बात हुई है। नेशनल इमरजेंसी की इतनी बात नहीं हुई, चूंकि 1977 के बाद नेशनल इमरजेंसी लगी नहीं। और फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 के थ्रू जो चेक्स एंड बैलेंसेस लगाए गए नेशनल इमरजेंसी पे, वो आज तक लागू है। President's Rule पे भी लगाए गए, पर President's Rule में और भी कुछ बातें हुई हैं जो हम यहां डिस्कस करेंगे।
तो जब नेशनल इमरजेंसी लगेगी तो स्टेट लिस्ट के ऊपर नियम कानून पार्लियामेंट बनाएगा और कोई बॉडी नहीं बनाएगी। वहीं पे जब President's Rule बनेगा तो पार्लियामेंट के पास ये ताकत आ जाएगी कि स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट्स के ऊपर वो नियम कानून बना सकते हैं। ज्यादातर केसेस में पार्लियामेंट जो ये ताकत है वो प्रेसिडेंट को देता है, लेकिन अगर पार्लियामेंट चाहे तो ये ताकत किसी और बॉडी को दे सकता है। यानी जब किसी स्टेट में President's Rule लगा है तो उस President's Rule के दौरान स्टेट गवर्नमेंट कैसे चलेगी, उससे रिलेटेड नियम कानून बनाने की ताकत पार्लियामेंट के पास आ जाती है। ज्यादातर केसेस में, मैक्सिमम केसेस में पार्लियामेंट ये ताकत प्रेसिडेंट को दे देता है, लेकिन पार्लियामेंट चाहे तो प्रेसिडेंट को ना देके किसी दूसरी अथॉरिटी को ये ताकत दे सकता है। तो कोई एग्जिस्टिंग अथॉरिटी उसको भी ताकत मिल सकती है, तो किसी नई अथॉरिटी को बना के भी ये ताकत दी जा सकती है, लेकिन ज्यादातर केसेस में ताकत प्रेसिडेंट को ही दी जाएगी, इसलिए इसको प्रेसिडेंट एक्ट कहा जाता है। तो एक तो डिफरेंस हो गया ये वाला। आगे के डिफरेंस की बात करी जाए तो नेशनल इमरजेंसी जब लगती है इसका कोई मैक्सिमम टाइम पीरियड नहीं है। मैंने आपको बताया कि एक समय पे नेशनल इमरजेंसी लगेगी छह महीने के लिए। हर छह महीने के बाद लोकसभा को और राज्यसभा को नेशनल इमरजेंसी को अप्रूवल देना है, और अगर ये अप्रूवल हर छह महीने पे मिलता रहा तो नेशनल इमरजेंसी लगती जाएगी, लगती जाएगी, लगती जाएगी। लेकिन जब बात आती है President's Rule की, तो President's Rule के लिए एक अपर लिमिट तय की गई है। अपर लिमिट क्या है? तीन साल। तीन साल से ज्यादा आपको President's Rule नहीं लगाना है। और एक और चेक एंड बैलेंस जोड़ दिया है कि फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1978 के थ्रू क्या किया गया, जो आपको पिछली वीडियो में मैंने बताया कि भाई देखिए, अगर एक साल से ज्यादा आप कहीं पे President's Rule को एक्सटेंड कर रहे हो तो या तो देश में कहीं नेशनल इमरजेंसी लगी हो तो इस बेसिस पे आप एक्सटेंड कर सकते हो, या फिर इलेक्शन कमीशन एक रिटर्न रिपोर्ट दे कि हाँ भाई उस स्टेट में हम इलेक्शन नहीं करवा सकते, कुछ डिफिकल्टीज हैं, तो उस बेसिस पे आप President's Rule को एक साल के आगे एक्सटेंड कर सकते हो। तो मैक्सिमम कॉन्स्टिट्यूशनल लिमिट क्या है? तीन साल। एक साल के बाद भी आपको एक्स्ट्रा चेक्स लगाए गए, लेकिन नेशनल इमरजेंसी के ऊपर ऐसे कोई चेक्स नहीं। अगर पार्लियामेंट ने हर छह महीने पे अप्रूवल दे दिया, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। फिर अगले डिफरेंस की बात की जाए तो भैया नेशनल इमरजेंसी बहुत ज्यादा एक्सट्रीम है। बहुत ज्यादा एक्सट्रीम कैसे कि भैया एक बार नेशनल इमरजेंसी लग गई तो सेंटर के और स्टेट्स के बीच के रिलेशन बदल जाएंगे और सेंटर और सारे स्टेट्स के बीच के रिलेशन बदल जाएंगे। तो नेशनल इमरजेंसी देश के किसी भी हिस्से में लगी हो, चाहे पूरे देश में लगी हो, वो बहुत एक्सेप्शनल वजहों से लगती है। और जब वो एक्सेप्शनल वजहों से लगती है तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ताकत आ जाती है हर स्टेट के साथ अपने अरेंजमेंट को बदलने की। लेकिन स्टेट में ऐसा नहीं है। स्टेट में जो स्टेट इमरजेंसी लगती है, जिसको आप President's Rule कहते हो, वो किसी एक पर्टिकुलर स्टेट में लगता है। तो जब वो किसी एक पर्टिकुलर स्टेट में लगेगा तो सेंटर के पास ताकत केवल उस स्टेट के रिस्पेक्ट में आएगी, पूरे देश में बाकी जो अरेंजमेंट चल रहा है वो वैसा ही वैसा चलता रहेगा।
फिर अगला डिफरेंस, अगर नेशनल इमरजेंसी लगी है तो नेशनल इमरजेंसी को हर छह महीने पे अप्रूवल देना है दोनों हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट के द्वारा, लोकसभा के द्वारा, राज्यसभा के द्वारा, और ये अप्रूवल स्पेशल मेजॉरिटी से पास कराना पड़ेगा। तो resolution for the approval and continuance of the national emergency has to be passed in Lok Sabha and Rajya Sabha with special majority. लेकिन जब यही President's Rule का प्रोक्लेमेशन को पहली बार लगाना है या बाद में कंटिन्यू करना है हर छह छह महीने के गैप पे, तो लोकसभा और राज्यसभा में सिंपल मेजॉरिटी के साथ किया जा सकता है। फिर भाई नेशनल इमरजेंसी के दौरान लोगों के फंडामेंटल राइट्स ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाते हैं आर्टिकल 358 के अंदर, 359, आर्टिकल 358 आर्टिकल 19 को डील करता है, 359 सारे दूसरे फंडामेंटल आर्टिकल्स एक्सेप्ट 20 एंड 21। ये आर्टिकल 58 और आर्टिकल 359 की मैं डिटेल एनालिसिस कर चुका हूं, मैं दोबारा नहीं बोलूंगा। तो फंडामेंटल राइट्स अफेक्ट होते हैं नेशनल इमरजेंसी के दौरान, एक लाइन में सुनिए। लेकिन किसी भी तरीके के फंडामेंटल राइट्स स्टेट इमरजेंसी के दौरान यानी President's Rule के दौरान अफेक्ट नहीं होते। तो मान लीजिए मैं महाराष्ट्र में रह रहा हूं, महाराष्ट्र में एक समय के लिए मान लीजिए कि President's Rule लग गया, तो भले ही महाराष्ट्र में President's Rule लग गया, मेरे फंडामेंटल राइट्स पे कोई इफेक्ट नहीं आएगा। मैं जैसी जिंदगी जी रहा हूं मैं वैसे ही जीता रहूंगा। बस होगा क्या कि जो स्टेट गवर्नमेंट जो एडमिनिस्ट्रेशन चला रही थी वो एडमिनिस्ट्रेशन में प्रेसिडेंट चलाने लगेगा, लेकिन लोगों के फंडामेंटल राइट्स को, लोगों की रोजमर्रा की जिंदगी पे कोई फर्क नहीं आएगा। फिर एक फाइनल डिफरेंस देखते हैं। अगर नेशनल इमरजेंसी को हटाना है तो लोकसभा एक रेजोल्यूशन को पास करके नेशनल इमरजेंसी हटा सकता है, ठीक है ना। अगर President's Rule को हटाना है तो प्रेसिडेंट एक प्रोक्लेमेशन निकालेगा, लोकसभा एक अलग से रेजोल्यूशन पास करे, ऐसा कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल नहीं है। प्रेसिडेंट एक प्रोक्लेमेशन निकालेगा और नेशनल इमरजेंसी हट जाएगी। अगर बात की जाए नेशनल इमरजेंसी की, तो पहली बार, सॉरी President's Rule की 356 की बात हो रही है, यहां पे जो भी बातें होंगी 356 की होंगी। तो पहली बार देश में जो President's Rule लगा था वो लगा था पंजाब में 1951 में। अब तक देश के सारे राज्य President's Rule में एक या एक से ज्यादा बार आ चुके हैं। उसके लिए आपको लक्ष्मीकांत में एक टेबल मिल जाएगा, टेबल 16.2, आप उस टेबल को जाके देख सकते हैं। वहां पे आप देखोगे आंध्र प्रदेश में 3 बार, अरुणाचल प्रदेश में 2 बार, सबसे ज्यादा जो आपको टेबल में दिखेगा वो दिखेगा मणिपुर 10 बार, उसके बाद आपको उत्तर प्रदेश में दिखेगी 9 बार, पंजाब में 8 बार, ठीक है। यहां पे ये जो सामने आपको फिगर नजर आ रहा है, इस फिगर में भी 124 बार जो इमरजेंसी लगी, हालांकि 125 से ज्यादा बार अब तक इमरजेंसी लग चुकी है, लेकिन एक बेसिक आइडिया आपको इस फिगर को देख के मिल जाएगा कि कहां पे कितनी कितनी बार इमरजेंसी लगी है। इमरजेंसी मतलब President's Rule. मैं यहां पे जब भी इमरजेंसी बोल रहा हूं, President's Rule बोल रहा हूं, कंफ्यूज मत होइएगा, यहां पे President's Rule की बात हो रही है, नेशनल इमरजेंसी की बात नहीं हो रही है।
अब हम बात करेंगे कि कैसे इस President's Rule के प्रोविजन को गलत तरीके से इस्तेमाल किया जाएगा। लोकसभा में 1977 के इलेक्शन हुए, आपको पता है 1975 से लेके 1977 तक देश में इमरजेंसी लगी थी। अभी जब देश में इमरजेंसी लगा दी तो लोगों का गुस्सा था भाई सरकार के ऊपर कि कैसे आप इमरजेंसी लगा सकते हो। वो गुस्सा फूटा और 1977 में कांग्रेस पार्टी हार गई, जनता पार्टी आ गई। अभी जब जनता पार्टी आएगी तो जनता पार्टी की जो गवर्नमेंट थी जिसमें प्राइम मिनिस्टर बने मोरारजी देसाई, उन्होंने 9 स्टेट में President's Rule लगा दिया और वो 9 स्टेट वो वाले स्टेट थे जहां पे कांग्रेस पार्टी राज में थी। क्योंकि कांग्रेस पार्टी की तरफ गुस्सा था और पहली बार कोई नॉन कांग्रेस पार्टी इलेक्शंस जीत के सेंटर में अपनी सरकार बना रही थी, तो ऑब्वियस सी बात है इन्होंने अपना गुस्सा निकालने के लिए कांग्रेस पार्टी को स्टेट से हटा दिया और ये बोल दिया कि स्टेट्स में जो कांग्रेस की पार्टी है ना, ये इलेक्टोरेट की विश को फुलफिल नहीं करती। अब यहां से चीजों का पॉलिटिसाइजेशन होना शुरू करेगा। यहां पे अब लोगों की आग, लोगों का विल कम और पॉलिटिकल पार्टीज जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स हैं उनके विम्स और फैंसीज ज्यादा आने लगेंगे। उसी तरीके से 1977 में जो मोरारजी देसाई की गवर्नमेंट बनी जनता पार्टी की, वो 1980 में गिर गई। 1980 में फिर से इलेक्शन हुए, कांग्रेस पार्टी पावर में आई। कांग्रेस पार्टी पावर में आएगी तो पहले जो 9 स्टेट्स जहां से कांग्रेस की सरकार को हटाया था, अब उन्हीं 9 स्टेट से नॉन कांग्रेसी सरकार को हटा के फिर से President's Rule लगा दिया जाएगा और फिर यह सिलसिला चलता ही जाएगा। 1992 में President's Rule लगेगा 3 बीजेपी रूल्ड स्टेट्स में, मध्य प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में, राजस्थान में। यहां पे जब 1992 में इन 3 बीजेपी रूल्ड स्टेट्स में President's Rule लगाया गया तो ये बोला गया कि भैया ये जो स्टेट की सरकारें हैं ना, ये रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस के ऊपर चेक्स एंड बैलेंसेस नहीं ला रही। कुछ हिंदुत्व आइडियोलॉजी को प्रमोट किया जा रहा था, ज्यादा मैं कुछ नहीं बोलूंगा उसमें। तो हुआ ये कि सेंटर ने डायरेक्शंस दिए इन स्टेट्स को कि देखिए आपके यहाँ पे ये जो रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस फल फूल रहे हैं ना, ये देश के सेक्युलर करेक्टर के अगेंस्ट है, कॉन्स्टिट्यूशन के सेक्युलर करेक्टर के अगेंस्ट है, तो आप इन रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस को कंट्रोल करो। इन 3 बीजेपी रूल स्टेट्स ने बात मानी नहीं, कंट्रोल किया नहीं, तो भैया कांग्रेस की सेंटर की सरकार ने इन 3 बीजेपी रूल स्टेट में लगा दी President's Rule, यानी कि स्टेट इमरजेंसी। अभी जब यहां पे President's Rule लग गया तो ऑब्वियस सी बात है कि अब सुप्रीम कोर्ट में जाएगा केस, ठीक है ना। सुप्रीम कोर्ट में गया, इस केस को बोला था S.R. Bommai केस उन्नीस सौ चौरानवे। S.R. Bommai केस उन्नीस सौ चौरानवे में जब सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि उन्नीस सौ बानवे में ये जो बीजेपी रूल्ड स्टेट्स में जो इमरजेंसी लगाई गई थी, ये इमरजेंसी सही लगाई गई थी, क्योंकि secularism is a basic character of Indian constitution. Secularism is basic, is a part of basic structure of in the Indian constitution. और अगर कोई भी सरकार हमारे संविधान में दिए गए बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट काम करेगी तो भैया उसके खिलाफ एक्शन होगा। ये एक्शन केंद्र की सरकार ने लिया तो ये एक्शन सही है। लेकिन at the same time supreme court ने यह भी बोला कि भैया ये जो President's Rule लगाया गया था नागालैंड में 1988 में, कर्नाटका में 1989 में, नागालैंड में 1988 में, कर्नाटका में 1989 में और मेघालय में 1991 में, यहां पे जो President's Rule लगाया गया ये गलत है।
तो S.R. Bommai केस 1994 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आपने 1992 में मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, इन बीजेपी रूल स्टेट्स में जब आपने President's Rule लगाया तो वो सही है, चूंकि वहां पे सेक्युलरिज्म को खतरा था। लेकिन नागालैंड में जो 1988 में लगाया, कर्नाटका में 1989 में लगाया, मेघालय में 99 में वन, 1991 में लगाया, वो गलत है। अब आप यहां से देखोगे कि सुप्रीम कोर्ट का एक जो बैलेंसिंग एक्ट है वो आने लगेगा। सुप्रीम कोर्ट अब यहां पे जो एक्सेसिव एग्जीक्यूटिव का जो इंटरफेरेंस हो रहा था, ये जो सरकारें बेकार में अपने मतलबों, मतलब के लिए जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को तोड़ रही थी, इसको रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट का प्रोएक्टिव इन्वॉल्वमेंट होना शुरू करेगा। और यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट एक लगाम लगाना शुरू करेगा एग्जीक्यूटिव के ऊपर और लेजिस्लेचर के ऊपर। यहाँ पे हमारे बाबा साहब के एक स्टेटमेंट को भी देखते हैं। बी आर अंबेडकर साहब ने कॉन्स्टिट्यूशन की असेंबली डिबेट्स में क्या बोला। ये कॉन्स्टिट्यूशन की असेंबली डिबेट्स, ये जो डिबेट्स हैं, इसका पूरा एक पोथा है जिसको मेंटेन करके रखा गया है। यहाँ पे देखिए बाबा साहब क्या बोल रहे हैं। ये बोलते हैं कि जो आर्टिकल 356 को हम लोग ला रहे हैं ना कॉन्स्टिट्यूशन में, हम इसको एक्सपेक्ट करते हैं कि ये एक डेड लेटर की तरह रहेगा। डेड लेटर मतलब कि एक ऐसा लेटर जो कि डेड है, जिसको हम तभी खोलेंगे जब कोई एक्सेप्शनल सर्कमस्टांस आता है, वैसे इसको ना प्रयोग किया जाए। बाबा साहब को ये बात पता थी कि ये 356 बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी ताकत है और सेंटर को 356 को इस्तेमाल करना चाहिए बहुत एक्सेप्शनल सर्कमस्टांस में, चूंकि हमारा जो संविधान है भले इसमें फेडरलिज्म लिखा नहीं, बट वो फेडरल संविधान है। यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट्स को ताकत दी गई और सेंट्रल गवर्नमेंट पूरी ताकतवर है नहीं। तो सेंट्रल गवर्नमेंट को अगर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को इंप्लीमेंट करवाना है तो वो 356 का इस्तेमाल कर सकती है। अगर कोई स्टेट गवर्नमेंट सेक्शनिस्ट टेंडेंसीज करती है, जबरदस्ती धर्म के नाम पे लड़ाती है, तो सेंटर 356 का इस्तेमाल कर सकती है। बट सेंटर केवल अपने कामों के लिए, अपने राज को बनाने के लिए, स्टेट गवर्नमेंट्स को दबाने के लिए, पॉलिटिकल पार्टी की जो पेटी पॉलिटिक्स चलती है उसको मीट करने के लिए इस आर्टिकल 356 का प्रयोग नहीं करे। इसलिए बाबा साहब ने यह एक्सपेक्ट किया कि भाई देखिए, ये जो आर्टिकल है 356 President's Rule वाले, ये ज्यादा ऑपरेशन में लाए नहीं जाएंगे, डेड लेटर रहेंगे। लेकिन जैसा कि हम देख रहे हैं कि ये डेड लेटर रहे नहीं है, और बाद में अभी से 10-15 साल पहले एच वी कामत करके एक मेंबर हैं, ठीक है ना, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर थे, उन्होंने क्या बोला कि अंबेडकर साहब is dead but articles are very much alive. यानी ये आर्टिकल्स जिसको बाबा साहब ने बोला था कि हाँ भाई ये डेड लेटर हैं, इनको नहीं इस्तेमाल किया जाएगा, बाबा साहब तो चले गए लेकिन ये आर्टिकल्स आज भी अलाइव हैं, और इन आर्टिकल्स का प्रयोग कर रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट और लेजिस्लेचर स्टेट की गवर्नमेंट को, स्टेट की सरकार को दबाने में। क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट अकेले इनका मिसयूज नहीं कर सकती है, ऑब्वियस सी बात है, अगर कहीं पे President's Rule लगाया गया है तो उसको पार्लियामेंट अप्रूवल देगा तभी वो लागू होगा। अब यहां पे बात की जाती है स्कोप ऑफ जुडिशियल रिव्यू। एक आर्टिकल निकल के आता है थर्टी एट्थ अमेंडमेंट एक्ट 1975।
थर्टी एट्थ अमेंडमेंट एक्ट 1975 1975 ने क्या बोला कि भैया देखिए, जब भी आर्टिकल 356 की बात आएगी तो आर्टिकल 356 को प्रोक्लेमेशन करना है या नहीं करना है, इसमें प्रेसिडेंट की ताकत फाइनल है और कंक्लूसिव है। और अगर प्रेसिडेंट को लगता है कि हाँ भाई आर्टिकल 356 आना चाहिए तो वो फाइनल होगा, इस ताकत को किसी भी कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता है। ऑब्वियस सी बात है, कांग्रेस की सरकार के दौरान किया गया, जब इमरजेंसी लगी थी उस समय पे लगभग हुआ। तो मतलब अगर आप President's Rule को लेके आ रहे हो तो कोई भी कोर्ट उसमें इंटरफेरेंस नहीं कर सकती, यानी कि यहाँ पे लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव, इनफैक्ट एग्जीक्यूटिव अपने आप को एक लिमिट से ज्यादा ताकतवर कर रहा है। और जो जुडिशरी को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी थी हमारे संविधान ने कि जब भी लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव अपनी सीमा लांघेंगे तो आप रोकोगे, इस ताकत को जुडिशरी से छीन रहे थे। लेकिन सरकार बदली, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 आया और फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 से बोला कि देखिए प्रेसिडेंट 356 के अंदर President's Rule लगा सकता है, नो डाउट, लेकिन उसके अगेंस्ट जुडिशियल रिव्यू की ताकत रहेगी जुडिशरी के पास, यानी जुडिशरी की जो ताकत है ना, ये आप नहीं छीन सकते। ये किसने बोला? फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 ने। तो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 ने जुडिशरी की ताकत को रिस्टोर कर दिया, जिसको छीन लिया गया था थर्टी एट अमेंडमेंट एक्ट 1975 के थ्रू। अब हम बात करते हैं बोमई केस उन्नीस सौ चौरानवे की। देखिए, जब बोमई केस उन्नीस सौ चौरानवे आया तो कुछ प्रपोजिशंस लाए गए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा on the imposition of President Rule in the state under article 356। जब भी 356 के अंदर कहीं पे President's Rule लगाया जाएगा, वहां पे कौन-कौन से प्रपोजिशंस को फॉलो किया जाएगा, किन-किन फैक्टर्स को देखा जाएगा, ये बोमई केस उन्नीस सौ चौरानवे में सुप्रीम कोर्ट ने बताया। सुप्रीम कोर्ट ने सबसे पहले बोला कि अगर प्रेसिडेंशियल प्रोक्लेमेशन लगता है President's Rule का, तो that is subject to judicial review, यानी जुडिशरी ये चेक कर सकती है कि वो President's Rule जो लगाया गया सही है या गलत है। उसके बाद अगर President's Rule कहीं पे लगाया जा रहा है तो वो किसी पर्टिकुलर रेलेवेंट मटेरियल के बेसिस पे होना चाहिए। वो रेलेवेंट मटेरियल एक डॉक्यूमेंट हो सकता है, एक रिपोर्ट हो सकती है, और उस रिपोर्ट में वो रीजंस लिखे रहेंगे जिन रीजंस के आधार पे President's Rule लगाया गया है। और वो रीजंस इररेलेवेंट नहीं होने चाहिए, फालतू के नहीं होने चाहिए, पेटी नहीं होने चाहिए, वो मेजर रीजंस होने चाहिए। वो अलग बात है कि वो जो रीजंस हैं वो सही हैं, गलत हैं, उनके बैकग्राउंड में क्या है, ये जुडिशरी चेक नहीं करेगी। लेकिन जिन रीजंस की वजह से President's Rule लगाया गया वो रीजंस इनफ हैं, रेलेवेंट हैं या नहीं है, ये जुडिशरी जरूर चेक करेगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल, अगर राजस्थान में, मैं बस आपको एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल दे रहा हूं, अगर राजस्थान में अभी के लिए President's Rule लगा दिया जाता है, राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है और मान लीजिए सेंटर की बीजेपी की सरकार राजस्थान में President's Rule लगा देती है, और जो सेंटर की सरकार है वो ये रीजन देती है कि जो राजस्थान की सरकार है वो सेक्युलरिज्म के सब ये जो प्रोविजंस है इनको फॉलो नहीं कर रही है, तो सेक्युलरिज्म के प्रोविजंस फॉलो नहीं कर रही है, इसलिए हम राजस्थान में President's Rule लगा रहे हैं।
तो यहां पे जुडिशरी ये देखेगी कि भाई देखिए ये जो सेक्युलरिज्म का सिद्धांत है, क्या ये एक प्रॉपर रीजन है President's Rule लगाने के लिए, ठीक है ना। अब सच में सेक्युलरिज्म के सिद्धांत को राजस्थान की हाई कोर्ट ने वॉयलेट किया है या नहीं किया है, ये इंक्वायर करना सुप्रीम कोर्ट के ज्यूरिसडिक्शन में नहीं आता है, ऐसा S.R. Bommai केस उन्नीस सौ चौरानवे ने बोला। तो जो भी रीजंस उस डॉक्यूमेंट में, इस रिपोर्ट में दिए हैं सेंट्रल गवर्नमेंट ने President's Rule लगाने के लिए, वो रीजंस रेलेवेंट हैं या नहीं है ये देखा जाएगा। हालांकि वो रीजंस कितने सही हैं और कितने गलत हैं ये देखना सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं है। I hope आप समझ पा रहे हो, नहीं समझ पा रहे हो तो फिर से सुनो जो मैंने बोला है, समझ में आएगा। और जब इन रीजंस के आधार पर President's Rule लगाया गया तो सेंटर के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो प्रूव करे कि हाँ भाई ये रेलेवेंट मटेरियल एग्जिस्ट करता है और हमने इसके बेसिस पे President's Rule लगा दिया, ठीक है। यहां पे देखिए लिखा हुआ है चौथे पॉइंट में, the court can not go into the correctness of the material और इट्स एडिक्वेसी। तो ये तो मैंने आपको बता ही दिया। उसके बाद पांचवा पॉइंट, अगर सुप्रीम कोर्ट बोल देता है कि जो प्रेसिडेंट प्रोक्लेमेशन लगाया गया है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, इनवैलिड है, तो उस केस में सुप्रीम कोर्ट के पास ये ताकत है कि भैया जो स्टेट गवर्नमेंट जिसको डिसमिस कर दिया गया है उसको फिर से रिस्टोर किया जाए और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को फिर से रिवाइव किया जाए अगर वो सस्पेंड हो गई थी, डिसॉल्व हो गई थी। यहां दो चीजें आती हैं, सस्पेंशन, डिसॉल्व। सस्पेंशन में क्या होता है कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को आपने इनएक्टिव कर दिया, इनएफेक्टिव कर दिया, उसके बाद ताकत नहीं छोड़ी। डिसॉल्व क्या हुआ कि आपने स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को डिसॉल्व कर दिया, तो मतलब अब नए इलेक्शंस होंगे, नए एमएलए चुन के आएंगे, जो पुराने एमएलए थे अब वो एमएलए ही नहीं रहे, तो ये होता है डिसॉल्व। सस्पेंड मतलब जो पुराने एमएलए थे वो अभी एमएलए हैं बट लेजिस्लेचर की ताकत छीन ली है। उसके बाद एक और बात बोली यहां पे S.R. Bommai केस में छठा पॉइंट लिखा हुआ है कि देखिए स्टेट लेजिस्लेटिव स्टेट की मतलब किसी भी स्टेट में अगर President's Rule लगाया गया है तो उसकी जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है, जब प्रेसिडेंशियल प्रोक्लेमेशन आएगा ना उस समय पे उस स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को केवल सस्पेंड कर सकती है। जब तक पार्लियामेंट का अप्रूवल नहीं मिलता है उस President's Rule को, तब तक उस स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को डिसॉल्व नहीं किया जा सकता। आप समझिए, एग्जीक्यूटिव ने किसी स्टेट में President's Rule लगा दिया, तो मान लीजिए अभी की बीजेपी की सरकार ने राजस्थान में President's Rule लगा दिया, तो राजस्थान की जो राज्य सरकार है उनके जो एमएलए हैं वो एमएलए बने रहेंगे। कब तक एमएलए बने रहेंगे? जब तक पार्लियामेंट के लोकसभा राज्यसभा में एक प्रेसिडेंशियल रूल का प्रोक्लेमेशन पास नहीं हो जाता। और अगर वो पास हो गया उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट के पास यानी कि प्रेसिडेंट के पास ये ताकत आ जाएगी कि वो चाहे तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को डिसॉल्व कर दे, जो एमएलए पहले थे वो अब एमएलए नहीं बनेंगे, नए एमएलए के लिए फिर से इलेक्शन होगा।
और मान लीजिए उस प्रेसिडेंट प्रोक्लेमेशन को पार्लियामेंट से सरकार पास नहीं करा पाई तो असेंबली जिसको सस्पेंड किया था वो फिर से रिएक्टिव हो जाएगी। ठीक है, एक चीज हो गई। फिर यह बोला गया सातवां पॉइंट कि secularism is the basic feature of the constitution. Secularism मतलब कि जो इंडियन स्टेट है वो अपने आप को किसी एक पर्टिकुलर रिलीजन के साथ एसोसिएट नहीं करेगा। रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस के साथ डीलिंग कुछ इस तरीके से होगी कि किसी भी एक पर्टिकुलर रिलीजन की तरफ स्टेट का या गवर्नमेंट का फेवर नहीं दिखेगा। तो ये होता है सेक्युलरिज्म का सिद्धांत। अभी सेक्युलरिज्म का सिद्धांत हमारे संविधान का एक बेसिक फीचर है। तो अगर कोई state government anti secular activities करती है, दंगे भड़काने की कोशिश करती है, किसी एक रिलीजन को दूसरे रिलीजन से ज्यादा इंपॉर्टेंस देती है, तो भाई सेंटर की सरकार 356 के अंदर उस स्टेट में President's Rule लगा सकती है। ठीक है, फिर भाई स्टेट गवर्नमेंट के पास लेजिस्लेटिव असेंबली का कॉन्फिडेंस है या नहीं है, इस बात पे डिसीजन उस स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के फ्लोर पे लिया जाएगा। होता क्या है, जब भी एमएलएस चुनते हैं, वो एमएलएस में जो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी होती है, उनका जो लीडर होता है वो अपनी मेजोरिटी को सिद्ध करता है। अभी मान लीजिए कि किसी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में इस बात पे बहस है कि जो रूलिंग गवर्नमेंट है उसके पास स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के मेजोरिटी का सपोर्ट नहीं है, तो उनके पास मेजोरिटी का सपोर्ट है या नहीं है ये डिसाइड होगा on the floor of the house. और जब तक ये on the floor of the house decide नहीं होता है तब तक उस मिनिस्ट्री को पावर से हटाना गलत है, नहीं हटाया जा सकता। ओके, फिर नवा पॉइंट देखिए, नवा पॉइंट क्या बोलती है कि जब भी कोई नई पॉलिटिकल पार्टी आती है सेंटर में तो उसके पास ये ताकत नहीं है कि वो जो मिनिस्ट्रीज, मतलब दूसरी पॉलिटिकल पार्टी ने स्टेट में जो अपनी मिनिस्ट्री बना रखी है उनको हटा दे। मतलब कि फॉर एग्जांपल स्टेट में किसी दूसरी सरकार की मिनिस्ट्री किसी दूसरे पॉलिटिकल पार्टी की मिनिस्ट्री है और सेंटर में किसी दूसरे पॉलिटिकल पार्टी की मिनिस्ट्री आ गई, तो केवल इस बेसिस पे कि सेंटर में किसी दूसरे पॉलिटिकल पार्टी की मिनिस्ट्री है, जो नॉन सेंटर वाली पॉलिटिकल पार्टीज ने अगर सरकारें बना रखी स्टेट में तो उनको बर्खास्त कर दे, ये ताकत नहीं है। और फाइनली दसवां पॉइंट, आर्टिकल 356 के अंदर जो भी ताकत दी गई है ये एक बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ताकत है और इस एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ताकत को केवल ऑकेजनली इस्तेमाल करना है, जब मन आए तब उठा के इसको इस्तेमाल कर लिया, ये गलत है जो अब तक हुआ है। ठीक है दोस्तों, अभी इसके बाद case of proper and improper use भी बचा है, बट उसको अभी मैं डिस्कस नहीं कर सकता चूंकि समय नहीं बचा है दोस्तों, तो उसको अगली वीडियो में फाइनेंशियल इमरजेंसी के साथ डिस्कस कर लिया जाएगा। Thank you for watching this video friends, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। Have a great day.